फिल्मों से ज्यादा संगीता बिजलानी सल्मान खान से अफैर को लेकर चर्चा में रही है दोनों साल 1986 में एक दूसरे के करीब आए और करीब 10 साल तक एक दूसरे को डेट किया कहा तो यहां तक जाता है कि सल्मान और संगीता बिजलानी की शादी की तारीख भी आ गई थी यही नहीं शादी के कार्ट भी चप गए थे लेकिन इसी बीच पूरे इवेंट पर पानी फिर गया था सल्मान ने भी कौफे विद करण में कुबूल किया था कि कैसे वो शादी के बेहत नस्दीक आ गए थे करण जोहर ने जब सल्मान से पूछा कि क्या शादी के कार्ट चप गए थे तो सल्मान ने हामी भरी थी दरसल सल्मान खान की जिंदगी में आक्ट्रस सोमी अली आ गई थी संगीता को जब सोमी अली से सल्मान की नस्दीकियों की बात पता चली तो उन्होंने शादी तोड़ने का मन बना लिया सलमान से रिष्टाफ खत्म करने के बाद संगीता ने क्रिकेटर अजरुदीन से शादी का मन बनाया लेकिन अजहर पहले से शादी शुदा थे उनके दो बेटे भी थे लेकिन संगीता पर इसका प्रभाव बिल्कुल नहीं पड़ा अजहर की पहली पत्नी नौरीन को इसकी जानकारी मीडिया के जरिये ही मिली थी संगीता के लिए अजहर ने अपनी पहली पत्नी को तलाग दे दिया वही संगीता ने इसलाम धर्म कबूल कर शादी कर ली उन्होंने अपना नाम आईशा रखा लेकिन संगीता और अजहर का रिष्टा उस समय तूट किया जब अजहर का नाम बेडमिंटन के लाड़ी जुआला गुट्टा से जुड़ा जिसके बाद साल 2010 में दोनों का तलाग हो गया वही संगीता बिजलानी और सल्मान खान आज भी अच्छे दोस्त हैं और अक्सर उन्हें सल्मान खान के घर पर होने वाली पार्टीज में देखा जाता है अभी विडियो को लाइक करें, शेर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी नियूज देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ, बाई बाई